नमस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहें न्यूस क्लिक पर खोच खबर कालक्रम आज अपने इस कालक्रम में मैं आपके साथ मोधी जी और उनके चीतों पर नहीं चर्चा करने जा रही क्योंकि उन्हें देखकर आपका मन भर गया होगा या भरने भरने को होगा अब सोचिए ना आठ चीते और असी घंटे या यूं कहिए पता नहीं कितने घंटों तक उस पर कवरेज हो चुकी है और होती रहेगी यहां ध्यान देने की बात बस इतनी है कि मद्रप्रदेश के शियोपूर के कुनों में जहां करोणों रुपे खर्च करके नामीबिया से आठ चीते लाए गए हैं वह पूरा का पूरा इलाका भीशन गरीबी भुखमरी से घिरा हुआ है हर कोने पर यहां पर कुपोशन हैं बच्चों बच्चे इसकी कहानी अपने आप में कहते दिखाई देते हैं ना ही हम जादा बात करेंगे दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के दावों के बारे में क्योंकि हम सब जानते हैं कि दिल्ली के बाद पंजाब को हासिल करने के बाद इस समय वह अपनी पूरी टीम के साथ पूरी मुस्तैदी से मोदी जी और अमिज शाह जी के गुजरात पर नजर गड़ाए हुए हैं और वहां के मद्दाताओं को कॉंग्रिस के बरक्स अपने पा लेकिन दो तीन बहुत एहम चीजें जिन पर राष्टी राजनीती में चर्चा होना जरूरी है उसमें एक खुलासा जो अर्विन केजरिवाल ने किया उन्होंने मोदी सरकार में जो प्रधान मंत्री कार्याले है उसमें एक शक्स का नाम लिया हीरेन जोशी का पब्लिकली लिया और उन्होंने उनके बारे में जो खुलासा किया वह निश्चित तोर पर ध्यान दोयने योगे हैं इन्वेस्टिगेशन के योग है तमाम तरह के पत्रकारों को पता करने के लिए जरूरी है कि जो सारा दावा अर्विन केजरिवाल हिरेन जोशी के बारे में कह रहे ह उन्होंने जो बताया कि किस तरह से यह तमाम बड़े मीडिया घराने के मालिकों संपादोकों को फोन करके धमकाते हैं अभधर भाशा का इस्तमाल करते हैं कि बाकी जो पार्टिया हैं उनका कवरिश मीडिया में ना हो सवाल बहुत एहम है और निश्चित तोर पर जिस तर कर्म की कोड़ी खेली है जिस तरह से उन्होंने दावा किया है कि सीधे भगवान की कृपा से ही उनकी इच्छा से ही आम आदमी पार्टी बनी बड़ी हैरानी होती है सोचके कि एक तरफ गोवा में कुछ नेताओं को सीधे कनेक्शन होता है भगवान से और यहां पर अर्व भार्ती राजनीती का एक एहम चहरा भारत जोडो यात्रा में भी दिखाई दे रहा है जो कॉंग्रेस चला रही है राहुल गांधी के नितृतु में भारत जोडो यात्रा कण्या कुमारी से शुरू हुई इंदिनो केरल में है यहां मैं आपसे जिक्र बस इतना करना कि जिस तरह से इस भारत जोडो यात्रा को निशाने पर लिया है, जिस तरह से इस पर हमला है, जिस तरह की गंदगी उडेली जा रही है, वह बताती है कि भाशपा और भाशपा से जुड़े लोगों के दिमाग में किस तरह की विकृतियां हैं। यहां देखिए यह फोटो जिस पर बवाल काटने की कोशिश की थी भाशपा से जुड़े तमिलनाडू की नेता ने इस शक्स ने राहुल गांधी अपनी बहन प्रियंका गांधी की बेटी के साथ बैठे हूं में पुरानी फोटो है और इसे लेकर जो उन्होंने अपनी दिम प्रचार में इस्तमाल करने की कोशिश करती है दोस्तों आईए चलते हैं भारत को देखते हैं कुछ तस्वीरों से बहुत कुछ कह रही हैं तस्वीरें यह पत्र देखिए यह पत्र भारत के एक नागरिक ने जब जिन्दा थे मोदी साहेब को लिखा उनके जनम दिन की मैं आपकी लापरवाही की वजह से आत्महत्या करने पर मजबूर हो रहा हूँ प्लीज हमारी फसलों को उचित दाम दो यह हमारा हक है पैताले साल के दशरत लक्षमन कैदारी ने मरने से पहले यह पत्र परधान मंत्री के नाम लिखा महराश्ट के पुने के एक गाउं से तालुक था दशरत का हम सब जानते हैं कि देश के किसान किस मजबूरी में हैं वड़गाओं आनंदगाओं के रहने वाले दशरत महज 45 साल के हैं और आप सोचिए इस तस्वीर को देखी और साथ ही साथ आप इसकी तुलना करें कि किस तरह से प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने भव्व तरीके से अपना जनम दिन मनाया किस तरह से वह आते हैं एक राजा की तरह अपने जनम दिन पर चीतों को खोलते हैं सिर्फ इतना ही नहीं तमिल नाडू में भारतिय जनता पार्टी एलान करती है कि मोदी जी के जनम दिन के दिन ज भारती जनतापार्टी और मोधी जी आपको ये लोग क्यों नहीं दिखाई देते जो आपको ही सम्बोधित करते हैं, पत्र लिखते हैं और आत्मत्या करने पर मजबूर होते हैं यह दूसरी तस्वीर कानपूर से आई है उत्तर प्रदेश के योगी जी के उत्तर प्रदेश से यहां पर कानपूर में तीन भारतिय नागरिकों ने सीवर सेप्टिक टैंक में दम तोड़ दिया कानपूर के बर्रा थाने छेत्र में मालविय नगर में सेप्टिक टैंक में तीन भारतिय नागरिक अंकित पाल उम्र 28 साल अमित कुमार उम्र 26 साल शिवातिवारी उम्र 25 साल यह सब बच सकते थे हम सब जानते हैं कि सीवर और सेप्टिक टैंक में मौतें सिस्टम की वज़ा से होती है सरकार की अंदेखी की वज़ा से होती है क्योंकि यहाँ पर कानून के मुताबिक किसी भी इंसान को उतरना नहीं चाहिए इसे जानने के लिए बहुत बड़ी विज्ञान के जरुवत नहीं लेकिन फिर भी हम जानते हैं कि 2000 से अधिक भारतिय नागरिक, सीवर और सेप्टिक टैंक में मारे जा चुके हैं अब विडंबना देखिए कि इसी देश में 11 अप्रेल से एक यात्रा चल रही है Stop Killing Us उसकी सिर्फ एक मांग है सीवर और सेप्टिक टैंक में जो हत्याएं हो रही हैं इन्हें बंद किया जाए देश की राजधानी दिल्ली में कुछी दिन पहले तीन भारतिय नागरिक मारे गए थे वे भी तक्रीबन इसी तरह से 131 दिन से अधिक हो गए इस यात्रा को चलते हुए देश के अलग-अलग हिस्सों में लेकिन मौतें हत्याएं जारी हैं और सरकार अपनी आपराधिक चुपी के साथ चीतों को दोड़ा रही है दोस्तों आलम ये है कि 2022 में सितंबर 18 तक 59 भारतिय नागरिक सीवर और सेप्टिक टैंक में मारे जा चुके हैं जब वह आकड़े हैं जिन पर खबरें प्रकाशित हुई हैं जिन पर दस्तावेज हैं जब इतनी चिंता जनक हालत सीवर और सेप्टिक टैंक में होने वाली हत्याओं पर है जिन पर लगातार चुपी बनी हुई है तब समझ लेना चाहिए कि देश की तस्वीर कितनी भीश जाती वादी है यह द्रिश यह वीडियो भी उत्तर प्रदेश से है अब आप देखिए कि लखीमपूर में एक लड़की के साथ छिड़खानी होती है विरोत करती है लड़की मारपीट होती है और चार दिन बाद उनकी मौत हो जाती है मौत के बाद जिस तरह से पुलिस जेसी भी से गड़ा खुतवा कर लाश को दफनाती है शायद वह बता रही है कि उत्तर प्रदेश में कानून विवस्था किस मुकाम पर है कॉंट्रास देखिए कि उत्तर प्रदेश के मुक्हिमंत्री योगी जी बयान देते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो कानून विवस्था की स्थिती है वह देश और दुनिया में सबसे अवल है बेमिसाल है उत्तरप्रदेश की कानून और विवस्था जबकि हम सब तकरीबन रोज देख रहे हैं कि उत्तरप्रदेश में कानून विवस्था उसकी धजियां रोज उड़ रही हैं और इसी के बरक्स अब यह तस्वीर देखिए योगी जी का मंदिर बन गया है जी हाँ योगी आदितिनात का मंदिर आयोध्या गोरकपुर हाईवे के किनारे भरत कुन के पास बनाया जा चुका है 2014 से योगी के प्रचारक रहे प्रभाकर मौरे ने यह मंदिर बन वाया है अब आप देखिए कि यह मंदिर, कानून विवस्था के स्थिती और नेताओं का महिमा मंदन यह सब एक साथ हो रहा है आईए अब देखते हैं कि किस तरह से जो सोशल मीडिया पे खबरे चलती है जो मीडिया जिस तरह से खबरे दिखाता है जिस तरह से दुश्प्रचार अफवाहों का दौर चलता है वह कितना घातक होता है इसकी ताजा मिसाल चंडिगड के मोहाली इलाके से देखने को मिली यहां एक प्राइविट उनिवरस्टी एक निजी विश्विद्याले में चात्राओं का गुसा उबाल पर आया यहां पर एक चात्रा पर आरोप लगा कि उसने तकरीबन साथ लड़कियों के वीडियो बनाए और अपने एक दोस्त को शिमला में भेजे यहां अफवाह बहुत तेजी से चली और इसके साथ ही साथ यह भी खबर आई कि इस वीडियो के लीक होने से कई लड़कियों ने आत्मत्या तक की कोशिश की पूरी तरह से हंगामा हुआ हंगामा होना बहुत जायस था तमाम तरह के वीडियो वो वीडियो नहीं जिनकी चर्चा थी वह वीडियो जिसमें लड़की को वाडन डाट रही है लड़कियां बात कर रहे हैं सब कुछ सोशल मीडिया पर था लड़की का चहरा लड़की जिस व्यक्ति को वीडियो भेज रही थी वह सब पब्लिक डोम उसके हिसाब से यह जो पूरा हंगामा था यह गलत भ्रामक जानकारियों पर आधारित बताया जा रहा है पुलिस का कहना बहुत साफ है कि यह लड़की सिर्फ अपने वीडियो बना कर अपने एक दोस्त को शिमला में भेज रही थी और वह शक्स भी गिरफतार यह लड़की अभी गिरफतार इनके फोन से सिर्फ उनके आपसी वीडियो मिले हैं सवाल बहुत बड़ा है सवाल यह है कि जो साथ वीडियो की बाते आई जो यह बात आए कि वो तमाम और लड़कियों की अश्लील वीडियो बना कर शेयर कर रही थी वह सब आखिर क्यों और कैसे पहली जबकि अभी तफ्तीश नहीं हुई थी यह बहुत एहम पॉइंट है कि हमने उस लड़की को उस लड़की के चेहरे को सारी दुनिया के सामने कर दिया बिना बुनियादी जाज किये जो कि सरासर देश के कानून के खिलाफ है हो सकता है दोश बड़ा हो लेकिन सवाल बहुत बड़ा ये है कि दोश का निर्धारन करने की जिम्मेदारी क्या सोशल मीडिया या बाकी लोगों पर सौपी जाएगी जैसा कि मौहल हमें दिखाई दे रहा है कि आज किसी के ऊपर भी आरोप लगाया जाता है और उसके जब जानकारी सामने आती है तो कोई कहीं से माफी नहीं मांगता मिसाल के तौर पर फिर वापस चलते हैं उत्तर प्रदेश की तरफ वहां से एक बार फिर एक संगठित अपराद की खबर आई है यह खबर इस तरह की कई खबरे हमारे सामने आती रही है और इस बार आल्ट कि उसके मुहमद जुबेर ने जिस तरह से पूरी क्रोनोलोजी समझाई है उसे देखना समझना बेहत जरूरी है कुछ दिनों पहले गाजियाबाद के एक डॉक्टर अर्विंद वत्स अकेला ने दावा किया था कि उन पर सिर्थ तन से जुदा का एक धंकी आई है एक मैसे और उसके बाद हमने देखा कि पूरा मीडिया आप मीडिया का नाम लीजिए कोई सारे कॉर्परेट मीडिया एक के बाद एक खबरे चलाते रहे मीडिया में मुसल्मानों के खिलाफ नफरत उडेली जाती रही हर एक के पास अपना तंत्र था कि कोई किसी का नाम बता रहा और आप देखिए पांच दिन बाद खुद पुलिस की जांच में सामने आया कि यह शक्स खुद ही साजिश करता है इसने अपने को लोगप्रिय करने के लिए अपना ग्राफ बढ़ाने के लिए यह सारा ड्रामा खुद ही रचा यह मैं और आप नहीं यह पुलिस कह रही है पुलिस की जांच में पता चला कि खुद ही इसने एक इंटरनाशनल कॉल किया खुद अपने को और यह सारा ड्रामा रचा अब आप देखिए चाहे आज तक हो इंडिया टीवी हो कोई भी टीवी सारे टीवी लगातार मुसल्मानों के खिलाफ इस शक्स के आधार पर नफर वही यती नरसिहानन जो नफरत उडेलने के लिए मशूर है कुख्यात है और वह सामने सामने सीधे सीधे एसपी सिटी को धमकी देता है और कहता है कि अगर इस शक्स के ऊपर कोई हमला होता है तो एसपी सिटी जिम्मेदार है यहाँ आपको बता दें कि यती नरसिहानन ने अलिगर मुस्लिम विश्विद्याले के खिलाफ भी फीशन आपत्ती जनक बातें कही थी उन्होंने कहा था कि इसे बम से उड़ा देना चाहिए यहाँ जो पढ़ते हैं जो रहते हैं उन्हें डिटेंशन सेंटर में डाल देना चाहिए यह सब कहने के बाद बहुत मजबूरन इनके खिलाफ मामरा दर्ज हुआ लेकिन फर्क कुछ नहीं पड़ा यहाँ पर योगी जी सवाल सीधे सीधे आपसे है कि एक तरफ जब आप दावा करते हैं कि नंबर वन है कानून विवस्था तो यह जो साजिश करने वाले लोग हैं यह तो आपको ठेंगा दिखा रहे हैं लिहाजा बहुत ज़रूरी है इन नफरती तत्वों के खिलाफ बो झाल